नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है Harshit Dwivedi और NCERT की क्लास 8 की पॉलिटी की किताब में मैं आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि आप इस फोटो को देख रहे हैं, पानी के लिए कुछ लेडीज़ और कुछ बच्चे एक टैंकर के पास खड़े हुए हैं। इन सारे टबों में या फिर आप कह सकते हो घड़ों में पानी लेके ये अपने घर वापस लेके जाएंगे। तो पानी से कमी से रिलेटेड ये चैप्टर है, आप कह सकते हो economic presence of the government इस चैप्टर का टाइटल है। इसकी शुरुआत करते हैं chapter 9 PUBLIC FACILITIES। यहाँ पे आपको कुछ फ़ोटोज़ नज़र आ रही हैं। यहाँ पे अन्ना नगर की फ़ोटो नज़र आ रही है, आप देख सकते हैं ये मालिक खड़े हैं और इनका जो ड्राइवर है वो पाइप से उनकी जो कार है वो धो रहा है। तो ये मिस्टर राम गोपाल का घर है अन्ना नगर के। ये सायदा पेट है, सायदा पेट में पद्मा है, आप देख सकते हैं पद्मा एक स्लम में रहती है। बहुत सारे यहाँ पे वेसल्स और घड़े रखे हुए हैं, पानी भरने की लाइन है, यहाँ पे एक टैप है, सब लेडीज़ यहाँ पे लाइन लगा के पानी भरती हैं। उसी तरीके से एक और घर आपको नज़र आ रहा है मडपक्कम। इस घर में आप देख सकते हैं कि एक छोटा सा कमरा है इस पर्सन के पास। पानी पीने के लिए इस तरीके की बॉटल वाटर को मंगवाता है और ऑब्वियस सी बात है जो टैप वाटर होगी उसकी सप्लाई बहुत लिमिटेड होगी। और एक और जगह यहाँ पे दिख रही है मायलापुर करके, यहाँ पे मिस्टर सुब्रमण्यम रहते हैं। यहाँ पे जो पानी आता है वो इस वाटर टैंकर से आता है। तो चार अलग अलग केस मैंने यहाँ पे आपको फोटो के थ्रू दिखाए हैं। इन चारों केसेस को यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा। सबसे पहले देखते हैं अमू और कुमार दोनों दोस्त हैं या दोनों भाई बहन होंगे, I am not sure. ये चेन्नई के थ्रू एक बस से ट्रेवल कर रहे हैं। बस इनकी पूरी सिटी से जा रही है और ये यहाँ पे देख रहे हैं कि अलग अलग डिफरेंट पार्ट्स ऑफ चेन्नई में जो पानी की सप्लाई है वो कितनी है। इस चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो पे लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए। अब तक अगर आप, अब तक अगर आपने नहीं दबाया है तो जो लोग सोचते हैं, जो लोग देखिए अपने क्लास 8 में हैं और वो अपने स्कूल पर्पसेस के लिए इस वीडियो को देख रहे हैं, वेल एंड गुड, आपके तो काम की है ही। साथ साथ जो यूपीएससी, पीसीएस या किसी और एग्जाम्स की प्रिपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से वीडियो को देख रहे हैं उनको मैं बता दूं कि ये वीडियो आपके लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है। ये वीडियोस आपके बेस को स्टैब्लिश करती है, तो इनको ध्यान से देखिएगा। वीडियो पे लाइक का बटन, चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर लीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए, जहाँ पे मैं कुछ और नॉलेजफुल थिंग्स आपको बताता हूँ, या मेरा सपोर्ट करने के लिए आप चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर बन सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए दोस्तों, तो वहाँ पे मैं आपकी जेन्युइन क्वेरीज का जवाब दूंगा। साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप में मैं आपके साथ पीडीएफ शेयर करता रहता हूँ। अब बात करते हैं water in the people of Chennai. Senior government officials like mister Ramgopal. Mister Ramgopal वही हैं जिनका ड्राइवर उनकी गाड़ी को पाइप वाटर से धो रहा था। ये अन्ना नगर चेन्नई में रहते हैं और अन्ना नगर चेन्नई का एक पॉश इलाका है। तो ये इलाका लश है, बहुत ग्रीन गार्डन्स हैं यहाँ पे, लॉन्स हैं, यहाँ पे जो पानी है, लोग टैप वाटर से अक्सर कर जो लश गार्डन्स हैं उनको हरा भरा रखते हैं। बंगलोज में टैप वाटर की सप्लाई है, ज़्यादातर दिनों में जो टैप वाटर है अवेलेबल होता है। कुछ ऐसा समय होता है जब वाटर सप्लाई जब अवेलेबल नहीं रहती है तो अन्ना नगर में जो मिस्टर राम गोपाल हैं ये इतने पहुंच वाले हैं कि म्यूनिसिपल वाटर बोर्ड में एक सीनियर ऑफिशियल को जानते हैं, उसको फ़ोन लगाते हैं और आराम से एक वाटर का टैंकर इनके घर आ जाता है। तो भैया मिस्टर राम गोपाल को तो किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम है नहीं। कुछ और इलाके हैं जैसे मिस्टर सुब्रमण्यम। अभी मिस्टर राम कुमार का तो घर मैंने आपको दिखाया था, ये रहा आपका मिस्टर राम गोपाल, सॉरी राम गोपाल कह रहा हूँ, राम कुमार बोल रहा हूँ, राम गोपाल। तो राम गोपाल का आप घर क्या, ये बंगला ही दिख रहा है देख के, और ये बड़े आदमी हैं भाई, ड्राइवर वाइवर है और पानी की कोई कमी नहीं है। दूसरा एग्जाम्पल आपको यहाँ पे दिख रहा है मिस्टर सुब्रमण्यम का। मिस्टर सुब्रमण्यम रहा रहते हैं, इनके पास जो पानी आ रहा है वो पानी टैंकर के थ्रू आ रहा है। तो ये मायलापुर में रहते हैं, वाटर शॉर्टेज से सफ़र करता है ये इलाका। इस इलाके में जो म्यूनिसिपल वाटर है वो एक दिन में दो बार आता है। यहाँ पे एक प्राइवेट बोरवेल भी है, तो इस प्राइवेट बोरवेल से पानी निकल तो जाता है और कुछ रेजिडेंट्स की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है, लेकिन इस बोर वाटर से, जो कि आप कह सकते हो ना ज़मीन के अंदर गड्ढा खोल के सबमर्सिबल से पानी निकाला जाता है, उसको बोरवेल वाटर बोल सकते हो। तो इस बोरवेल वाटर का जो पानी है वो खारा है, ब्रैकिश है, it is not fresh water. तो जब पानी खारा है, फ्रेश वाटर नहीं है, तो आप उसको पीने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। या तो आप उसको टॉयलेट्स में इस्तेमाल करोगे या कपड़े वगैरह धोने के इस्तेमाल कर सकते हो या फिर गार्डनिंग वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हो। ओके, तो ज़्यादातर केसेस में मायलापुर में जो पानी है वो टैंकर से परचेज किया जाता है और सुब्रमण्यम साहब 500 से 600 रुपये प्रति महीना ख़त्म करते हैं टैंकर से पानी ख़त्म करने के लिए, मतलब यूज़ करने के लिए, क्योंकि उनके पास पानी की कमी है। और ड्रिंकिंग वाटर के लिए लोगों ने अपने घर में वाटर प्यूरिफिकेशन सिस्टम लगा रखे हैं ताकि जो खारा पानी आता है या जो भी टैंकर का पानी आता है उसको उस वाटर स्टोरेज सिस्टम में डालो और पानी प्योरीफाई हो जाएगा। वहीं पे अगर आप शिवा की बात करो, शिवा का घर मैंने आपको दिखाया था, ये रहा आपका शिवा का घर। ठीक है, आप देख सकते हैं एक छोटा सा एक रूम जितना फ्लैट नज़र आ रहा है, जहाँ पे जो पानी आ रहा है वो ऐसे बॉटल्ड वाटर में आ रहा है पीने के लिए। तो पीने का पानी तो ये लोग बॉटल्ड वाटर से मंगा रहे हैं। तो देखें शिवा के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन है। शिवा मणिपक्कम में फर्स्ट फ्लोर, अपने हाउस के पहले फ्लोर में रहते हैं रेंट पे, और इनको पानी मिलता है 4 दिन में एक बार। पानी की जो कमी है इसकी वजह से शिवा अपनी फैमिली को चेन्नई लेके नहीं आना चाहता है। शिवा बॉटल्ड वाटर खरीदता है और उससे पानी पीता है, ये मैंने आपको बता दिया। फिर फाइनली आते हैं पद्मा की। इन सब एग्जाम्पल्स में पद्मा की हालत सबसे ज़्यादा ख़राब है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पद्मा है, ये एक स्लम में रहती हैं और पानी इस तरीके से लाइन लगा के भरती हैं।
तो देखिए पद्मा के बारे में यहाँ पे क्या बताया जा रहा है। ये एक डोमेस्टिक हेल्प की तरह काम करती हैं सैदापेट में, पास के एक स्लम में रहती हैं, ठीक है। इनकी जो रेंट है साढ़े छः सौ रुपये का रेंट देती हैं अपने हटमेंट का, जिस झोपड़ी में ये रहती हैं, जहाँ पे ये रहती हैं ना वहाँ पे बाथरूम है, ना ही वहाँ पे कोई टैप कनेक्शन है। तीस हटमेंट्स के लिए वहाँ पे केवल एक कॉमन टैप है और एक बोरवेल है जिसमें बीस मिनट रोज पानी आता है। इस बीस मिनट के पानी को भरने के लिए सारी लेडीज़ जाती हैं, तीस घर की लेडीज़ जाएंगी और अपने अपने घड़े और बाल्टियाँ लेके लाइन लगा के खड़े हो जाएंगी। जब इनका टर्म आएगा ये बाल्टियाँ भर लेंगी। मैक्सिमम किसी दिन अच्छा पानी आ गया तो एक लेडी मैक्सिमम तीन बाल्टियाँ भर सकती है, मतलब एक फैमिली को मैक्सिमम तीन बाल्टियाँ मिल सकती हैं। इन बाल्टियों के पानी से वॉशिंग और ड्रिंकिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जब समर्स आते हैं, पानी की हालत बहुत ख़राब हो जाती है। ये जो बोरवेल है इससे पानी और धीमी स्पीड से निकलना शुरू हो जाता है और फिर एक फैमिली को या तो एक ही बाल्टी पानी मिलेगा या मिलेगा ही नहीं। लिटरली वहाँ पानी के लिए लड़ाई होने लगेगी और अगर कोई एक फैमिली पानी ले जाती है तो ऑब्वियस सी बात है किसी दूसरी फैमिली को धक्का मार के उसके हक को छीन के उसने पानी निकाला होगा। इन वाटर टैंकर से पानी निकालने के लिए लोगों को घंटों तक लाइन में खड़ा होना पड़ता है, इतनी बुरी हालत है। अब बात की जाए water is a part of fundamental right. देखिए वाटर एक ऐसी चीज़ है जो हमारी ज़िंदगी के लिए भी ज़रूरी है और हमारी हेल्थ के लिए ज़रूरी है। वाटर से ना केवल हमारी डेली रिक्वायरमेंट्स पूरी होती हैं, अगर वाटर सही नहीं मिले, अगर साफ़ पानी नहीं मिले नहाने के लिए, खाने के लिए, पीने के लिए, तो हमें बहुत सारी वाटर रिलेटेड डिजीजेस हो सकती हैं। क्योंकि पानी से ही हमारा खाना बनता है, पानी को हमें पीना ही पीना है, उसके बिना हमारी ज़िंदगी चल नहीं सकती। तो पानी is very essential for us. India की बात की जाए तो गंदा पानी पीने और इस्तेमाल करने की वजह से बहुत सारी डिजीज होती हैं, जैसे डायरिया, डिसेंट्री, कॉलेरा। आप कह सकते हो कि लगभग सोलह सौ भारतीय, जिसमें ज़्यादातर बच्चे होते हैं पाँच साल से कम की उम्र पे, ये हर दिन मरते हैं वाटर रिलेटेड डिजीज़ की वजह से। यानी इनको साफ़ पानी नहीं मिला, साफ़ पानी ना मिलने की वजह से चूंकि इनकी कॉम्प्रोमाइज्ड इम्यूनिटी होती है, छोटे होते हैं, जल्दी बीमार पड़ जाते हैं और जल्दी बीमार पड़ने की वजह से ये मर जाएंगे। और ज़्यादातर केसेस में इनकी मौत क्यों होती है? क्योंकि इनको साफ़ पानी नहीं मिलता। इन डेथ्स को अवॉइड किया जा सकता है अगर इन बच्चों को पीने के लिए साफ़ पानी पिया जाए। यहाँ पे जो भारत का संविधान है ये राइट टू वाटर को राइट टू लाइफ का पार्ट बताता है under article twenty one of the Indian constitution. ये क्या बोलता है कि भैया देखिए, it is the right of every person whether rich or poor to have sufficient amounts of water to fulfil his her daily needs at a price he she can afford. यानी क्या बोल रहे हैं कि भैया देखिए, हर पर्सन, चाहे वो गरीब है चाहे वो अमीर है, उसके पास ये राइट है कि उसको कम से कम इतना पानी मिले जो उसके डेली मर्रा की ज़रूरतों के लिए इनफ हो, नहाने के लिए, धोने के लिए, पीने के लिए, खाना बनाने के लिए, और उस पानी को वो अफोर्ड कर सके। अफोर्ड कर सके मतलब जितना भी वो कमाता है उसमें वो अफोर्ड कर सके, तब आप बोल सकते हो कि यूनिवर्सल एक्सेस ऑफ वाटर है। लेकिन हमारे देश में पानी नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं बहुत से लोग। यूनाइटेड नेशंस ने 2002 में क्या बोला? Right to water entitles everyone to sufficient, safe, acceptable, physically accessible and affordable water for personal and domestic use. तो भैया सीधी सीधी बात है, यूनाइटेड नेशंस का भी यही बोलना है कि पानी के अधिकार का मतलब ये है कि सबके पास सफिशिएंट, सेफ, फिजिकली एक्सेसिबल और अफोर्डेबल वाटर होना चाहिए अपने पर्सनल इस्तेमाल के लिए भी और अपने डोमेस्टिक यूज़ के लिए। अगर आप बात करो पानी, तो पानी से रिलेटेड बहुत सारे कोर्ट केसेस चल रहे हैं हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, और कई बार हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट बोल चुकी है कि भैया पानी, सेफ ड्रिंकिंग वाटर का एक्सेस होना किसी भी एक इंडिविजुअल का फंडामेंटल राइट है। 2007 में आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने बोला, देखिए in 2007 Andhra Pradesh high court restated this. हुआ ये कि महबूब नगर के एक विलेजर ने आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट को एक चिट्ठी लिखी और उस चिट्ठी में लिखी कि उसके गांव में जो ड्रिंकिंग वाटर था उस ड्रिंकिंग वाटर में कंटेमिनेशन हो रहा था। विलेजर ने कंप्लेन किया कि पास में एक टेक्सटाइल कंपनी काम करती है और वो टेक्सटाइल कंपनी अपनी कंपनी के जो पॉइजनस केमिकल्स हैं उसको गांव की नदी में छोड़ देती है। मैंने आपको बताया कि किसी भी तरीके की कंपनी हो, मैक्सिमम कर कंपनियां पानी के सोर्स के पास बनती हैं, क्योंकि उनको पानी की ज़रूरत होती है अपने इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस में, और उस पानी को वो काफ़ी हद तक गंदा कर देते हैं। ठीक है, अब वो गंदा पानी जब वो स्ट्रीम में निकलेगा, यही स्ट्रीम वाला पानी ट्रिकल हो होके ग्राउंड वाटर में पहुंचेगा और धीरे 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 एक दो या पाँच साल के टाइम पीरियड में, दस साल के टाइम पीरियड में जो ग्राउंड वाटर है वो पूरी तरीके से गंदा हो जाएगा। और इस इलाके में, महबूब नगर के इलाके में ground water was a major source of irrigation and drinking water. तो जब ये चीज़ आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट के पास पहुंची तो तुरंत आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट ने महबूब नगर के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को ऑर्डर दिया कि भैया आप सप्लाई करिए 25 लीटर पानी हर पर्सन को विलेज में। तो यहाँ पे इस तरीके की चीज़ें अक्सर कर होती रहती हैं। बहुत बार जो हमारे देश के गरीब हैं उन्होंने अपने पानी के राइट से रिलेटेड हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में केसेस फाइल हुए हैं और उसका सॉल्यूशन दिया गया, बट कहीं ना कहीं एक होलिस्टिक सॉल्यूशन की ज़रूरत है जो कि अभी तक निकल के नहीं आ पा रहा है।
सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की अगर आप बात करिए तो उसमें गोल नंबर सिक्स है क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन। अब बात करते हैं PUBLIC FACILITIES की। देखिए, पानी के साथ साथ कुछ और ऐसी एसेंशियल फैसिलिटीज़ हैं जिनकी ज़रूरत सबको है। इनमें से दो जो इंपॉर्टेंट फैसिलिटी है, एक है हेल्थ केयर और दूसरी है सैनिटेशन। और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं, जैसे इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट ज़रूरी है, स्कूल ज़रूरी है, कॉलेजेस ज़रूरी है, ये सब PUBLIC फैसिलिटी है। PUBLIC फैसिलिटी मतलब इनका बहुत सारे लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं क्या कैरेक्टरिस्टिक है PUBLIC फैसिलिटी का, कि भैया once it is provided its benefit can be shared by many people. यानी एक PUBLIC फैसिलिटी का मतलब ही यही होता है कि उसके बेनिफिट्स को बहुत सारे लोग शेयर कर सकते हैं। अगर एक गांव में एक स्कूल है तो इस स्कूल में बहुत सारे बच्चे पढ़ के एजुकेटेड हो सकते हैं। उसी तरीके से किसी एक इलाके में इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई करनी है तो भैया वो सप्लाई तो बहुत सारे लोगों को होगी ना। फार्मर्स को अगर आप पंप सेट देते हो तो उस पंप सेट से वो पानी को निकाल के अपने फील्ड्स को इरिगेट कर सकते हैं। लोग छोटी-छोटी वर्कशॉप खोल सकते हैं अपने इलाकों में जो इलेक्ट्रिसिटी पे चलती हैं। तो आप देखोगे कि जब इलेक्ट्रिसिटी आएगी तो लोग अपना छोटा-मोटा धंधा चला सकते हैं, फार्मर्स पंप सेट चला के फील्ड को इरिगेट कर सकते हैं, बच्चे आराम से पढ़ सकते हैं, विलेज में जो लोग हैं काफ़ी खुश हो जाएंगे, लोग थोड़ा आराम से रहेंगे। तो इलेक्ट्रिसिटी को प्रोवाइड करना दिस इज़ अ पब्लिक, आप कह सकते हो फैसिलिटी। फिर आप बोलो स्कूल खोलना PUBLIC फैसिलिटी है, तो स्कूल खोलना, हॉस्पिटल खोलना, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोवाइड करना, ये सारी PUBLIC फैसिलिटीज़ हैं। अब यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि PUBLIC फैसिलिटी भी दो तरीके की होती है। एक PUBLIC फैसिलिटी होती है जिसमें बहुत सारा पैसा कमाया जा सकता है, दूसरी PUBLIC फैसिलिटी होती है जिसमें पैसा कमाने का स्कोप बहुत ज़्यादा कम होता है। अगर आप भारतीय संविधान की बात करिए तो भारतीय संविधान ने राइट टू एजुकेशन का प्रिंसिपल दिया है, मतलब कि वो बच्चे जो 6 से 14 साल की उम्र में हैं उनको एश्योर्ड एजुकेशन मिलेगी। ओके, इसके बारे में मैंने आपको पॉलिटी में पढ़ाया है। फिर equity in schooling facilities available to all children is an important aspect of this right. However, activists and scholars working on education have documented the fact that schooling in India continues to be highly unequal. तो भले ही हमारे संविधान में राइट टू एजुकेशन एक्ट को लाके जो हमारी छठ, छः, छः से 14 साल के बच्चों की एजुकेशन है उसको एक फंडामेंटल राइट बना दिया गया है। हर स्कूल में, चाहे वो प्राइवेट हो सरकारी हो, कुछ बच-, कुछ सीटें जो फाइनेंशियली बैकवर्ड क्लास के बच्चे हैं उनके लिए रिजर्व कर दी गई हैं। इन सब चीज़ों को करने के बावजूद, हर तरीके से गवर्नमेंट के प्रो इन्वॉल्वमेंट के बावजूद आज की डेट में भी अगर आप एजुकेशन की बात करोगे इंडिया में एजुकेशन बहुत ज़्यादा अनइक्वल है। अब बात करते हैं उन PUBLIC फैसिलिटीज़ की जो कि गवर्नमेंट को प्रोवाइड करनी है और उसके बाद बात करेंगे जो कि आपके प्राइवेट सेक्टर को प्रोवाइड करनी है।
देखिए, PUBLIC FACILITIES बहुत इंपॉर्टेंट होती है और किसी ना किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी पड़ेगी PUBLIC FACILITIES को प्रोवाइड करने के लिए। ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, ये जो समवन है ना जो पब्लिक फैसिलिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाएगा, ये हमारी सरकार, गवर्नमेंट। गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो पब्लिक फैसिलिटी को इंश्योर करें फॉर एवरीवन। ओके, और गवर्नमेंट का यहाँ पे प्रोएक्टिव इन्वॉल्वमेंट क्यों ज़रूरी है, इस चीज़ को हमें समझना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। हमने ये देखा है कि जो प्राइवेट कंपनीज होती हैं ना, वो फॉर प्रॉफिट बेसिस पे ऑपरेट करती हैं। स्टोरी ऑफ अ शर्ट करके एक चैप्टर था क्लास सेवेंथ की किताब में, जिसमें मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया भी था और एनसीईआरटी में भी काफ़ी डिटेल में लिखा है कि कैसे छोटी-छोटी चीज़ों से, मतलब जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, जैसे फैब्रिक है, बटन है, लेबर है, स्टिचिंग, इन सब के प्रोसेस को मिला के आपने एक शर्ट बनाई और इस शर्ट को फॉरेन की किसी एक कंपनी को बेचा गया। तो जो ज़्यादातर पैसा है वो फॉरेन की कंपनी या फिर इंडिया का एक्सपोर्टर कमा रहा है और नीचे के लेवल पे जो लोग हैं जो उस शर्ट को बनाने में इन्वॉल्व हैं उनको लिटरली कुछ भी नहीं मिल रहा है। तो कुल मिला के जो पूरा का पूरा प्रोसेस है वो फॉर प्रॉफिट बेसिस पे काम कर रहा है। तो अगर private companies for profit basis पे इन्वॉल्व हैं तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी हमारे एडमिनिस्ट्रेशन में जिनमें प्रॉफिट उतना नहीं कमाया जा सकता है, तो उस केस में प्राइवेट कंपनीज वहाँ पे आएंगी नहीं। फॉर एग्जाम्पल, अगर जो नालियाँ होती हैं उन नालियों को साफ रखना, अगर मलेरिया फैलने का डर है कहीं पे तो एक एंटी मलेरिया कैंपेन चलाना, क्या ये किसी प्राइवेट कंपनी के लिए प्रॉफिटेबल होगा? मलेरिया का वैक्सीन बनानी हो तो बात अलग है, लेकिन अगर नालियों को क्लीन करना है, एंटी मलेरिया कैंपेन चलाना है, तो क्या ये किसी भी कॉरपोरेट के लिए प्रॉफिटेबल है? नहीं है। तो ज़्यादातर केस में आपको इन चीज़ों में केवल एक चीज़ इन्वॉल्व दिखेगी और वो है म्यूनिसिपैलिटी, गवर्नमेंट। जो शहर होते हैं वहाँ पे म्यूनिसिपैलिटी है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस, इस तरीके के कामों में प्रोएक्टिवली आपको इन्वॉल्व नजर आएंगे, जो कि they are a part of the government. Government का काम होता है इस तरीके की चीज़ों में इन्वॉल्व होना। तो ऐसी चीज़ें जहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं निकल सकता वहाँ पे आपको इस तरीके की जो प्राइवेट कंपनीज है नज़र नहीं आएंगी, लेकिन ये प्राइवेट कंपनीज उन तरीके की पब्लिक फैसिलिटी में नज़र आएंगी जहाँ से पैसा कमाया जा सकता है। एक तो स्कूल, स्कूलों के नाम पे कैसे लूटते हैं आजकल पेरेंट्स को स्कूल्स, हम सब जानते हैं। और दूसरे हॉस्पिटल, भैया हॉस्पिटल भी आपको मालूम है कि वहाँ पे फॉर प्रॉफिट बेसिस पे काम होता है। तो स्कूल्स और हॉस्पिटल्स जैसी चीज़ों में जो पब्लिक कंपनीज हैं वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। और आप देखोगे कि ये जो स्कूल्स और हॉस्पिटल्स हैं वो लार्ज सिटीज़ में ऑपरेट करते हैं। तो आप देखोगे कि कुछ बड़ी-बड़ी सिटीज़ में बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज हैं जो प्राइवेट बेसिस पे टैंकर्स के थ्रू पानी को सप्लाई करती हैं।
आपने देखा होगा बिस्लेरी जैसी कंपनीज को, एक्वाफिना जैसी कंपनीज को जो सील्ड बॉटल्स में 20-20 या 30-30 रुपए प्रति लीटर पे पानी बेचती हैं। क्या 20 रुपए प्रति लीटर पे पानी एक स्लम का इंसान बंदा खरीद पाएगा? ऑब्वियसली नहीं खरीद पाएगा। तो ये जो पानी है जो बिस्लेरी की बोतल में 20 रुपए प्रति लीटर में बिकता है, ये एक ऐसा बंदा खरीद सकता है जो कि या तो लोअर मिडिल क्लास में हो, एटलीस्ट एक लोअर क्लास का बंदा कभी ऐसा सोचेगा भी नहीं, वो किसी भी नल से पानी पी लेगा बट कभी बिस्लेरी नहीं खरीदेगा एक लीटर की। तो कुल मिला के पानी की सप्लाई में, स्कूल खोलने में, हॉस्पिटल खोलने में ये जो प्राइवेट कंपनी इन्वॉल्व होती है प्रॉफिट मोटिव के साथ इन्वॉल्व होती हैं। ओके, तो PUBLIC FACILITIES को अगर ये प्राइवेट कंपनीज अवेलेबल कराएंगे भी तो एक दाम पे अवेलेबल कराएंगे जो कुछ ही लोग अफोर्ड कर पाएंगे, हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाएगा। तो भाई ये प्राइवेट कंपनीज जब फैसिलिटी को अवेलेबल कराएंगी तो वो एक अफोर्डेबल रेट पे नहीं होगी। ओके, तो ऑब्वियस सी बात है वो लोग जिनके पास पैसा नहीं है इन facilities को अफोर्ड करने का, वो इनसे वंचित रह जाएंगे। ओके, फिर यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, the government needs to play an active role in providing adequate access to proper health facilities for the entire population. This includes the eradication of preventable disease like polio as shown in the above paragraph. Health के फील्ड में बात की जाए तो गवर्नमेंट को बहुत सारी और चीज़ों में इन्वॉल्व होना है, जैसे कि बच्चों को बीमारियों से बचाना। मिशन इंद्रधनुष के बारे में तो आपने सुना ही होगा भैया, एक प्रॉपर वैक्सीन प्रोग्राम चलता है और इंडिया का vaccine programme is one of the biggest in the world, बहुत ज़बरदस्त है, no doubt about that. Okay, तो इस तरीके के वैक्सीन प्रोग्राम्स को चलाना है ताकि बच्चों को पोलियो, डिप्थेरिया, वूपिंग कफ इस तरीके की बीमारियों से बचाया जा सके। नाना प्रकार की बीमारियां हैं जो फैलती हैं, उनसे बचाना बच्चों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो कुल मिला के भाई देखिए, PUBLIC FACILITIES में गवर्नमेंट को प्रोएक्टिवली इन्वॉल्व रहना ही पड़ेगा। क्योंकि प्राइवेट कंपनीज इन्वॉल्व होंगी तो फॉर प्रॉफिट मोटिव पे काम करेंगे और एक लिमिट से ज़्यादा फॉर प्रॉफिट मोटिव एक डिजायरेबल ऑप्शन नहीं है। ओके, फिर any modern society requires that these facilities are provided so that people's basic needs are met. यानी कि एक सोसाइटी में जो लोगों की बेसिक नीड है वो पूरी होनी चाहिए। The right to life that the Constitution guarantees is for all persons living in this country. The responsibility to provide public facilities therefore must be that of the government. यानी कि भैया हमारे संविधान में जो राइट टू लाइफ है उसके अंदर बहुत सारे और राइट्स एम्बेडेड हैं, जैसे कि आप कह सकते हो right to healthy air, right to clean drinking water, ये सब तो सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि राइट टू लाइफ के अंदर आता है। और इसके लिए गवर्नमेंट को प्रोएक्टिव होके PUBLIC FACILITIES को प्रॉपर तरीके से लोगों को प्रोवाइड करना चाहिए। यहाँ पे मैं इस चैप्टर को रोकता हूँ, अगली वीडियो में फिर आपके साथ मिलूंगा। Thank you for watching, have a great day.